अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है ख्रिम्या सोचें आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बाबू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ज्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्ध्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेधन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोज को एक-एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियो उसको क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टेली की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में आप जानेंगे ट्रेडिंग और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट क्या होता है तथा ट्रायल बैलन्शीट के आधार पर उसे कैसे बनाया जाता है इससे पहले वाले वीडियो में आपने देखा कि ट्रायल बैलन्स क्या है इसके आवश्यक्ता क्यों होती है और लेजर से ट्रायल बैलन्स शीट कैसे बनाई जाती है जब हम किसी प्रोफेशन या बिजनस में होते हैं तो उसका उद्देश्य होता है मुनाफा यानी प्रॉफिट कमाना और इसी उद्देश्य से हिसाब किताब भी रखा जाता है हिसाब किताब रखने से ही हमें बता चलता है कि व्यापार या व्यावसाय में प्रॉफिट हो रहा है या लौस आपको याद होगा कि हमने Trial Balance Sheet में सभी अकाउंट्स को उनकी प्रकृति के हिसाब से Liabilities, Assets, Income और Expenses में बाटा था वर्ष समापती पर व्यावसाय में Profit हुआ या Loss ये निकालने के लिए हमें Trial Balance में हमारे जितनी भी Income और Expenses से संबंधित अकाउंट्स हैं उनके Balances, Trading and Profit and Loss अकाउंट में Transfer करना होते हैं अब ये समझ लेते हैं कि Trading and Profit and Loss अकाउंट क्या है ये भी Ania Accounts की तरह ही एक प्रकार का अकाउंट है सुविधा की दृष्टी से हम इसे दो भागों में बाट सकते हैं पहला Trading Account और दूसरा Profit and Loss अकाउंट आई आप देखते हैं कि ये दोनों खाते क्या हैं और इन दोनों खातों में से किस खाते में Income और Expenses से संबंधित कौन से अकाउंट्स ट्रांसफर किये जाते हैं और उसे हमें क्या पता चलता है व्यापार खाता वो खाता है जो व्यापार के सकल लाब यानि Gross Profit और सकल हानी यानि Gross Loss मालूम करने के लिए बनाया जाता है इस खाते में व्यापार में हुई खरीद, विक्री, प्रारंभिक स्टॉक, अंतिम स्टॉक और सभी प्रत्यक्ष व्य यानि Direct Expenses शामिल किये जाते हैं उप्रोक्त परिभाशा में उप्यो किये गए शब्दों में से हम आपको खरीद, विक्री और Direct Expenses के बारे में पहले ही बता चुके हैं अब प्रारंभिक स्टॉक तथा अंतिम स्टॉक को समझ लेते हैं किसी भी व्यवसाय में वर्तमान में हमारे पास किसी भी मात्रा में जो माल उपलब्ध है वो स्टॉक कहलाता है वर्ष के अंत में जो माल बिना विकार रह जाता है वो उस वर्ष का क्लोजिंग स्टॉक कहलाता है और अगले साल के लिए वही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाता है जैसे 31 मार्च 2020 को वर्ष समापती पर हमारे पास 10 टीवी थे जिनका मुल्ख 1 लाख रुपए है तो ये क्लोजिंग स्टॉक कहलाएगा और अगला वर्ष जो 1 अप्रेल 2020 से प्रारंभ हुआ उसके लिए यही माल ओपनिंग स्टॉक कहलाएगा आईए अब हम व्यापर खाता बना लेते हैं इसमें सबसे पहले डेबिट साइड में ओपनिंग स्टॉक लिखते हैं चुँकि हमारा कोई ओपनिंग स्टॉक नहीं है इसलिए हम ओपनिंग स्टॉक के आगे जीरो लिख रहे हैं अब एक एक करके ट्रेडिंग अकाउंट से संबंदे जितने भी खाते जासे कि खरीद, विक्री और सभी प्रत्यक्ष वैके खातों के जो भी बैलन्स है वो यहाँ पर लिख देंगे एक महतुपून बात का ध्यान रखें ट्राइल बैलन्स में जो बैलन्स डेबिट में है उसे ट्रेडिंग अकाउंट में भी डेबिट साइड में लिखेंगे तथा जो बैलन्स क्रेडिट में है उसे क्रेडिट साइड में लिखेंगे साध ही हम जो balance trial balance से Trading Account में ले आएंगे उनकी बहचान के लिए trial balance में उसे लाल रन्ग करदेंगे ओपनिंग स्टॉक के बाद debit side में ही purchase account का balance लिख लेते हैं इसके बाद हमारा direct expenses का एक ही खाता है freight account का हम उसका balance भी लिख देंगे चलिए अब trading account में right side में हमारे sales account का balance लिख देते हैं और इसके बाद हमारा जो भी closing stock होगा वो दिखना होगा हमारा कोई closing stock नहीं है इसलिए यहां हम zero लिख रहे हैं अब इन दोनों पक्षों का total लगा लेंगे ध्यान रखें यदि credit side का total debit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर यानि difference हमारा gross profit कहलाता है और यदि debit side का total credit side के total से अधिक होता है तो इनका अंतर हमारा gross loss कहलाता है यहां देखिए credit side का total debit side के total से अधिक है मतलब यहां पर हमें gross profit हुआ है अब हम gross profit निकाल लेते हैं credit side का total है एक लाख रुपे debit side का total है 81,100 रुपे तो यहां पर हमको gross profit हुआ 18,900 रुपे accounting के principle के अनुसार दोनों पक्षों यानि debit का total और credit का total बराबर आना चाहिए तो यह amount हम debit side में लिख करके दोनों पक्षों को बराबर कर लेते हैं अब हम gross loss को समझने के लिए एक उधारन देख लेते हैं देखिए इस उधारन में debit side का total credit side के total से अधिक है मतलब हमें gross loss हुआ है हम gross loss निकाल कर देख लेते हैं debit side का total है 1,20,000 रुपे और credit side का total है 1,00,000 रुपे तो यहां पर gross loss हुआ 20,000 रुपे का हमने आपको समझाने के लिए ये जो उधारन बताया था इसे हम हटा देते हैं ये जो gross profit या gross loss हमें trading account से प्राप्त होता है आगे उसे profit and loss account में ले जाना होता है एक महतुपुन बाद ध्यान रखें जब भी हम किसी खाते का balance आगे ले जाते हैं तो उसे opposite side में लिखते हैं जैसे कि हमने trading account में जो debit side में gross profit निकाला है इसे इकांट पर काम कर लेते हैं पर उससे पहले हमें इसकी परिभाशा समझनी होगी व्यापार खाता बनाने के बाद लाभानी खाता बनाया जाता है और इससे व्यापार के शुद्ध लाग यानि net profit या शुद्धानी यानि net loss को निकाला जाता है इसमें हम व्यापार खाते में जो भी अकांट ले चुके हैं उनको छोड़कर income और expenses के शेश सभी खाते लेते हैं यानि indirect income और indirect expenses के सभी खाते इसमें लिये जाते हैं और इससे प्राप्त शुद्ध लाप या शुद्धानी पूंजी खाते में transfer कर दी जाती है यहां से हम अपना profit and loss account बना रहे हैं सबसे पहले यदि हमें व्यापार खाते से gross profit हुआ है तो उसे right side में लिखना होता है जो कि हम लिख चुके हैं यादि हम एक gross loss प्राप्त हुआ है तो उसे हम left side लिखते हैं इसके बाद right side में हमारी जितनी भी indirect income है वो लिखतेंगे और left side में जितनी भी हमारे indirect expenses है वो लिखतेंगे दोनों side का total लगाएंगे देखे हमारा credit side का total debit side के total से अधिक है तो इसका तात पर यह है कि हमें net profit प्राप्त हुआ है यहां दोनों पक्षों का अंतर जो कि हमारा net profit है वो लिख देंगे ऐसा करते ही देखे दोनों पक्ष भी समान हो गए है यहां तो हमें net profit हुआ है लेकिन यदि net loss हुआ होता तो उसे किस प्रकार लिखते आईए एक उधारन की सहता से समझ लेते हैं यह देखे इस उधारन में debit side का total credit side के total से अधिक है बतलब हमें net loss हुआ है हमने आपको समझाने के लिए यह जो उधारन बताया था इसे हटा देते हैं यह जो net profit या net loss हमें profit and loss account से प्राप्त होता है उसे capital account में transfer करना होता है चलिए हमें profit and loss account से जो net profit प्राप्त हुआ है उसे capital account में transfer कर देते हैं जैसा कि हमने आपको trading account के अंत में बताया था कि जब हम किसी खाते के balance को आगे ले जाते हैं तो उसकी entry opposite side में करते हैं तो net profit की हमारी entry capital account में credit side में होगी देखिए profit होने से हमारे capital account का balance बढ़ गया है इस तरह अभी हमने जो काम किया उसका साराँच यह है कि हमने trial balance से income और expenses की सभी खातों को trading and profit and loss account में transfer कर दिया यानि ये खाते अब समाप्त हो गए हैं और trading and profit and loss account से हमें जो profit प्राप्त हुआ उसे हमने capital account में transfer कर दिया और ऐसा करते ही हमारा profit and loss account का काम भी समाप्त हो गया अब हम एक काम और करेंगे trial balance से जिन खातों का balance हम trading and profit and loss account में ले जा चुके हैं और जिने हमने पहचानने के लिए लाल रंग भी किया हुआ है उन सभी खातों को हम trial balance से हटा देंगे देखे यहां आप सिर्फ assets और liabilities के खाते ही दिखाई पड़ रहे हैं पर यहां एक समस्या भी आ रही है नीचे दोनों पक्षों का जो total है उसमें difference आ रहा है जबकि accounting के principles के हिसाब से यह दोनों पक्ष बराबर होने चाहिए इसका कारण यह है कि यहां जो capital account का balance लिखा है वो पुराना है हम इसे हटा कर capital account का current balance यहां पर लिख देते हैं देखे ऐसा करते ही दोनों पक्ष बराबर हो गए हैं इस वीडियो में आपने देखा कि किस तरह हमने trial balance के आधार पर अपना trading and profit and loss account बनाया और अपने व्यवसाय में होने वाले लाब या हानी की जानकारी प्राप्त की और यही हमारे हिसाब किताब रखने का मुख्योदेश भी था जो कि यहां पर पूरा हो रहा है तैली में हमें trading and profit and loss account नहीं बनाना होता है वो हमें एक preview देता है जिसके आधार पर हमें कुछ transfer entries करना होती है डियान रखने की बाद यह है कि टैली में इसका नाम सिर्फ profit and loss account है हमारी अगली वीडियो में आप balance sheet के बारे में जारेंगे और उसी के साथ हमारी accounting संबंधित जरूरी जानकारी पूरी हो जाएगी